Hello friends, Radhe Radhe. आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और बताइए कैसे हो आप? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक हो गए। तो आज का जो दिन है वो संडे है और तारीख है 3 अक्टूबर है आज। और आज मेरे ससुर की तिथि है। तो अभी मैं नहा ली हूँ। नहा के मतलब घर का जो क्लीनिंग होता है ना, झाड़ू पोछा वो सब कर ली हूँ और नहा ली हूँ। और मैंने मॉर्निंग से ब्लॉग को स्टार्ट कर दिया है। और आप समय देख सकते हैं कि 7 बज रहा है घड़ी में। मैंने सोचा दिन की शुरुआत करती हूँ आप लोग से बातें करके। और अभी मैं जा रही हूँ फूल का माला बनाऊँगी, फिर मैं किचन में जाऊँगी। तो आगे वीडियो में बने रहिएगा, फुल वॉच किया करिए वीडियो को प्लीज़। और ये देखिए आज मैंने ये वाली साड़ी पहन ली है। इसका ब्लाउज मैंने अभी नहीं सिलवाया है, नई है साड़ी ये, मैंने मतलब इतनी भी नहीं है, मैंने गणेश चौथ में इसे पहना था और उसका भी वीडियो YouTube पे है, आप वहां जाके देख सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो वो यही साड़ी गणेश चौथ के बाद मैं इसे अब पहन रही हूँ। तो बात को लंबा नहीं करती हूँ, चलती हूँ, पहले मैं माला बना लूँगी फिर किचन में जाऊँगी। तो आगे बने रहिएगा फ्रेंड्स। हेलो फ्रेंड्स, Radhe Radhe. आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और कैसे हो आप? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक हो गए, मुझे पूरी उम्मीद है। तो अभी मॉर्निंग का समय हो रहा है, मैंने क्लीनिंग कर ली है घर की और मैं नहा के फिर ये माला आज छवि नहीं बना रही थी क्योंकि वो कहते हैं ना बच्चे उब जाते हैं, तो वो नहीं बना रही थी, तो आज मैंने ही माला बना दिया। तो अभी मैं उनकी थाल भी लगा देती हूँ। थोड़े से फ्लावर बचे थे तो उसे साइड में रख दूँगी। और ये चावल जो है वो खड़ा हम लोग चढ़ाते हैं, तो छवि चुन ली थी तो उसको भी मैंने लगा के थाली रख दी थी साइड में। और अभी देखिए तरोई जो है ये हस्बैंड ले आए थे आधा किलो, क्योंकि तरोई हमारे घर में उतना कोई पसंद नहीं करता है, तो आधा किलो ही आया था। मैं थोड़ा सा बनाऊंगी आज और थोड़ा सा अमावस्या पे। और इधर प्याज भी मैंने पानी में रख दिया है, अभी कट करूँगी। और यहाँ देखिए काबुली चने जो हैं वो फूल गए हैं। तो सबसे पहले मैं तरोई को कट करके एक साइड में रख लूँगी, क्योंकि मैं सोच रही हूँ ना कि सबसे पहले मैं तरोई की ही सब्ज़ी बना लूँ। तो अभी मैं वही कट कर रही हूँ, छवि भी साथ में ही है। और सारी सब्जियों को मैं कट करने के बाद किचन में चली आई थी। और फ्रेंड्स मैं इधर एक तरफ मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है सब्ज़ी बनाने के लिए, दूसरे तरफ मैं छोले चढ़ा रही हूँ, काबुली चने, और मैंने उसमें 2 आलू कट करके डाल दिया है। तो उसे मैं सीटी लगा के रख दूँगी, 3-4 सीटी आने तक ही बस। और हाई फ्लेम पे नहीं है, मीडियम फ्लेम पे है। और यहाँ हस्बैंड प्याज लाए थे रात को, तो वही मैं स्टैंड में लगा देती हूँ सारे प्याज को, क्योंकि घर में कोई भी सब्ज़ी आती है ना तो मैं उसे उसकी जगह पे ही रख देती हूँ, ऐसे इधर उधर रखना मुझे अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ देखिए कढ़ाई गर्म हो चुकी है, मैंने इसमें तेल डाल दिया है, तेल भी गर्म हो चुका है। अब मैंने जीरा और हरी मिर्च, एक मिर्च ली थी, उससे मैंने तड़का लगा लिया है। और तरोई डाल दूँगी और हल्का सा नमक और हल्दी पाउडर डाल के इसे बस मैं ऐसे सिंपल सी सब्ज़ी बनाऊंगी। और इधर जो है छोले हैं वो सीटी दे रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बस हल्का सिंपल ही मुझे बनाना है, इसमें कोई भी मैं मसाले नहीं डालूंगी, बस ऐसे ही, ज़्यादा कोई पसंद भी नहीं करता है। और यहाँ पर देखिए चावल जो है खीर के लिए मैंने धुल लिया है और गैस पे मैंने दूध पहले से ही चढ़ा रखा था, तो मैं चावल भी डाल देती हूँ और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे मैं पकाऊंगी खीर को। और यहाँ जो तरोई है वो पानी छोड़ दिया है, बस थोड़ा देर और पका के फिर मैं गैस को ऑफ़ कर दूँगी। यहाँ छोले भी बन गए हैं, तो इसे मैं साइड में रख देती हूँ इसकी सीटी निकलने तक। फिर मैं मसाला पीस लेती हूँ। ये प्याज मैंने ले लिया है, 2 बड़े प्याज मैंने लिए हैं और ये टमाटर एक है बड़ा साइज का, और चार या 5 हरी मिर्च है, लहसुन की कलियाँ हैं, एक पोटी जो एक आती है पूरी खड़ी। और अब मैं इसे पीस लूँगी, बिल्कुल बारीक नहीं पीसूँगी, थोड़ा मैं इसे दरदरा ही पीस लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो मसाला है वो पीस के रेडी हो गया है। अब मैं इसे निकाल के एक साइड में रख लेती हूँ। और इधर सब्जी जो है तरोई की बिल्कुल अच्छी तरीके से सूख गई है। तो अब मैं गैस को बंद कर दूँगी और मैं चलिए छोले दिखाती हूँ कि कैसे गले हैं या नहीं। तो ये देखिए छोले भी बहुत अच्छी तरीके से गल गए हैं। इसे मैं दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी। और हींग फ्रेंड्स मैं मसालों को तड़का लगाते वक्त नहीं डालती हूँ, ऐसे ही छोलों में या गट्टे की सब्ज़ी बना रही हूँ तो गट्टे में नहीं, मैं पानी में ही डालती हूँ, क्योंकि कहा जाता है इससे टेस्ट इसका ख़त्म नहीं होता है। और यहाँ मैंने छोले के लिए तेज़पत्ता, 2 सूखी लाल मिर्च और जीरा, लौंग, इस सब से तड़का लगा दी हूँ। और फिर मैं इसमें लहसुन की 5-6 कली मैंने डाल दी है। अभी ये थोड़ा सा हल्का सा अपना जो कलर है चेंज कर देगा ना, तब मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। और अब मैं प्याज को अच्छी तरीके से भूनूंगी। मैंने इसमें प्याज के साथ ही मैंने इसमें 1.5 चम्मच, मतलब जितना छोले में नमक जाएगा ना उतना मैं डाल देती हूँ, और उसी प्याज के साथ ही मैं पकाती हूँ, बाद में मैं नमक नहीं डालती हूँ। तो ये देखिए प्याज जो है वो भुन गई है, तो मैंने इसे मसाला डाल दिया है। और एक कश्मीरी लाल मिर्च और हल्दी पाउडर है, इसका मैंने एक पेस्ट तैयार कर लिया है। अब मसाले के ऊपर ये डाल दूँगी और मसालों को तब तक भूनूंगी जब तक मसाले तेल ना छोड़ दें। तो अभी देखिए सब चीज़ मैं तीनों गैस पे एक एक चीज़ रख के मैनेज कर रही हूँ, क्योंकि जल्दी जल्दी बन जाएगा तो अच्छा है। और यहाँ पर मैं बड़ों के लिए ये उड़द की धुइया है उसका मैं पीस लेती हूँ बैटर। तो यहाँ बैटर भी तैयार हो गया है। तो अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है और यहाँ मैं चेक कर ले रही हूँ, अगर पानी के ऊपर ही बड़ी आ गई तो जान जाइए कि अच्छी तरीके से ये बन गया है पकौड़े तलने के लिए। तो अभी मैं साइड में रख देती हूँ इसे। और यहाँ देखिए छोला का जो मसाला है वो बहुत अच्छी तरीके से तेल छोड़ दिया है और थोड़ा इसमें हम कम तेल ही यूज़ कर रहे हैं, फिर भी काफ़ी है आज। तो अब मैंने इसमें जो छोले उबाल के रखे थे, छोले और आलू, वो डाल देती हूँ और फिर इसमें उबाल आने तक छोड़ दूँगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने लास्ट में इसमें गरम मसाला ऐड किया है। ये धनिया पाउडर घर का बना हुआ है, मैंने मार्केट से नहीं मंगाया है।
तो अब इसे बस उबाल आने तक छोड़ दूंगी, छोले तैयार हो जाएंगे। यहाँ खीर भी बन के रेडी हो गई है, बस 5 मिनट और पका लूँगी तो शायद अब हो जाएंगे, क्योंकि अब यहाँ देखिए छोले भी जो हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से उबल गए हैं, तेल भी ऊपर आ गया है। तो अभी थोड़े थोड़े बर्तन निकल रहे थे ना, तो मैं उसे लगातार धोती जा रही थी, क्योंकि अगर मैं सिंक को छोड़ देती ना तो सिंक में बहुत बर्तन हो जाते और सिंक पूरा गंदा दिखता। तो इसीलिए मैं थोड़े थोड़े बर्तन भी धोती जा रही थी और इधर किचन का काम भी करती जा रही थी। तो यहाँ देखिए अब मैं जीरा राइस बना रही हूँ, तो मैंने तेज़पत्ता और जीरा डाल दिया है। जीरा बिल्कुल जब काला हो जाएगा फ्रेंड्स तब इसमें चावल डालते हैं, वही जीरा राइस हम बोलते हैं, क्योंकि इसमें काले जीरे ही रहते हैं। तो अभी मैं पानी भी डाल देती हूँ, हल्का सा नमक मैंने डाल दिया और सीटी लगाने के लिए रख दिया इसे। और इधर आटा भी लगा ले रही हूँ, मैं बहुत जल्दी जल्दी काम कर रही थी ना, तो आटा भी देखिए गुथ गया है। अब मैं इसे साइड में रख लूँगी। और इधर पूड़ी मैंने फ्रेंड्स पूड़ी से पहले मैंने बड़ी निकाल ली थी और मैं भूल गई क्योंकि काम बहुत ज़्यादा था, मैं भूल गई बड़ियों को दिखाना फ्राई करते हुए, तो मैंने उसे निकाल लिया है। अब पूड़ी निकाल लेती हूँ। बस मैंने पितरों के लिए पूड़ी निकाली है, हम लोग के लिए तो रोटी ही बनाई है, क्योंकि आप लोग को पता है कि हम लोग उतना ऑयली चीज़ नहीं खाते हैं। तो यहाँ देखिए जो बाकी का बैटर बचा था उसमें मैंने नमक, मसाला, मिर्च सब डाल के उसे भी मैंने फ्राई कर लिया। तो फ्रेंड्स आज अपने ससुर की तिथि पर मैंने ये सब कुछ बनाया है। बनाने को तो हम बहुत कुछ बना सकते हैं, पर मैंने इतना ही बनाया है। तो ये देखिए खीर है, छोले हैं, तरोई की सब्जी, बड़े, जीरा राइस और ये प्याज मैंने, हम लोग खा रहे थे तो प्याज मैंने रख दिया था, और सादी रोटी, क्योंकि पूड़ी मैंने बताया था कि हम लोग के लिए मैंने नहीं बनाया था। तो पितरों को चढ़ाने के बाद से फिर हम लोग ने खा लिया। इतना सारा काम होता है ना कि मैं उस समय भूल गई रिकॉर्ड करना। तो अभी देखिए सब लोगों ने खाना खा लिया है, तो सिंक भी मैं साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि सिंक का साफ़ होना ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स अभी हमारा लंच हो गया है और मैंने किचन भी क्लीन कर दिया है, सारे बर्तन भी मैंने वॉश कर दिए हैं। और अभी देखिए बाल मैंने खुले रखे हैं, बहुत बाल झड़ रहा है और मेरे फेस से पता चल रहा होगा, ये देखिए कितना ऑयल हुआ है, क्योंकि आज गर्मी बहुत ज़्यादा है ना। बारिश 3 दिन बारिश हुआ था, बारिश के बाद धूप आज जो है ना धूप बहुत तगड़ा हुआ है, पर लग रहा है कि आज 3 दिन के जितने भी कपड़े हैं ना वो सारे कपड़े सूख जाएंगे। तो चलिए ठीक है कि कपड़े सूख जाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर मेरा आज का ब्लॉग आप लोग को अच्छा लगा होगा तो फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मैं जो भी न्यू वीडियो अपलोड करूंगी उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो प्लीज़ फ्रेंड हमें सपोर्ट करिए, हम सब नए यूट्यूबर को आप सपोर्ट करिए, क्योंकि आप भी जानते हो और मैं भी जानती हूँ कि आपके सपोर्ट के बिना हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं। तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करिए। और काफ़ी मेहनत हम लोग करते हैं फ्रेंड्स, मैं बार बार बोलती हूँ, मुझे भी अजीब लगता है बोलना, पर प्लीज़ सपोर्ट करिए। और यहाँ देखिए छवि जो है पेपर में कुछ पढ़ रही है, क्या पढ़ रही हो छवि?
वो पेपर में जो आता है ना थोड़ा किसी चीज़ का प्रचार टाइप का, वही पढ़ रही है, वहाँ से टू पढ़ रही है। और अभी बस मैं भी खाली हो गई हूँ, 1 बजे मैं खाली हो गई हूँ। तो ये जो समय होता है हम लोग को रेस्ट करने का ना, तो इसी समय हम लोग YouTube का काम करते हैं, जो हमें मतलब रेस्ट का समय मिलता है। तो अभी मैं आप लोग से बातें करके फ़ोन जब रखूँगी ना तो फिर वही एडिट करूँगी। हाँ, YouTube लिखा है, ये देखिए छवि YouTube दिखा रही है, यहाँ पे दिया है ना, तो वही दिखा रही है कि मम्मी ये देखिए। तो YouTube से नहीं आया है वो YouTube से नहीं <laughs> इसको गलतफहमी हो रही है कि YouTube से आया है। तो बड़े ध्यान से पढ़ रही थी, मैं समझ नहीं पाई कि वो क्या पढ़ रही है। तो चलिए अब मैं ब्लॉग को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए वीडियो को यहीं पे एंड कर रही हूँ। तो आप सब भी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और बाय बाय फ्रेंड्स।